हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS SAAR study में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग महाद्वीपों और उनसे संबंधित तथ्यों के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। महाद्वीप, तो दोस्तों संपूर्ण पृथ्वी का स्थल क्षेत्र सात महाद्वीपों में बटा हुआ है। यानी कितने महाद्वीप हैं संपूर्ण पृथ्वी स्थल पे? सात महाद्वीप हैं। कौन कौन से हैं? पहला है एशिया महाद्वीप, ये इस संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है। दूसरे नंबर पर Europe, Europe जो है वो छठा सबसे बड़ा महाद्वीप है। उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका तीसरे नंबर पे आता है। दक्षिणी अमेरिका चौथे नंबर पे आता है। Africa, Africa जो है वो दूसरे सबसे बड़ा, बड़ा महाद्वीप है। तो दोस्तों सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? एशिया। और दूसरे नंबर पर कौन है? Africa. ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है, तो वो है Africa. और सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया। सबसे छोटा महाद्वीप है Australia. Antarkatika पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप है क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो दोस्तों सात महाद्वीप हैं इस संपूर्ण पृथ्वी के स्थल क्षेत्र में। एशिया सबसे बड़ा महाद्वीप, Africa सबसे दूसरे नंबर पे आता है क्षेत्रफल के मामले में, Europe छठे नंबर पर आता है, उत्तरी अमेरिका तीसरे नंबर पर आता है, दक्षिणी अमेरिका चौथे नंबर पर आता है, Antarkatika जो है वो पाँचवें नंबर पर आता है। और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? Australia महाद्वीप। ये आपको याद रखने हैं इन सातों के नाम। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। अब बात करते हैं एशिया महाद्वीप की। तो एशिया महाद्वीप संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है। ठीक है, उसके बाद विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? Mount Everest. विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट जो कि नेपाल में है, वो इसी महाद्वीप के अंतर्गत आता है, जिसे नेपाल में सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है। तो माउंट एवरेस्ट का एक और नाम है सागर माथा, जो कि नेपाल में इसको सागर माथा कहा जाता है। ठीक है, और ये विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है। कौन है? माउंट एवरेस्ट, जो एशिया महाद्वीप में आता है। अगला पॉइंट देखते हैं, विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर का पठार एशिया में ही है। तो दोस्तों विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर का पठार है, जो कि एशिया में है। अगला पॉइंट देखते हैं, विश्व की सबसे गहरी झील कौन है? बैकाल झील, वो भी एशिया में ही स्थित है।
अगला पॉइंट, विश्व की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर। तो कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है और सबसे गहरी झील कौन सी है? बैकाल झील। ये दोनों ही झीलें जो हैं वो एशिया महाद्वीप में आती हैं। आगे देखते हैं, विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? मासिनराम। दोस्तों पहले चेरापूंजी था, लेकिन उसके बाद जो है जो नई रिपोर्ट आई थी उसमें मासिनराम को सबसे सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र घोषित किया गया था। तो मासिनराम कहाँ स्थित है? भारत के मेघालय में। मासिनराम भारत के मेघालय में है, जो कि सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। अगला पॉइंट है, लाल सागर व भूमध्य सागर को जोड़ने वाली नहर है स्वेज नहर। दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि लाल सागर व भूमध्य सागर को कौन सी नहर जोड़ती है, तो वो है स्वेज नहर। और ये कहाँ, किस महाद्वीप में पाई जाती है? एशिया महाद्वीप में पाई जाती है। अगला पॉइंट है, आर्कटिक व प्रशांत महासागर को जोड़ने वाला बेरिंग जलडमरू मध्य है। तो बेरिंग जलडमरू मध्य जो है वो आर्कटिक व प्रशांत महासागर को जोड़ता है। ये भी एशिया महाद्वीप में पाया जाता है। अगला महाद्वीप है यूरोप महाद्वीप। तो यूरोप महाद्वीप की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? डेन्यूब नदी। तो डेन्यूब नदी जो है वो यूरोप महाद्वीप में पाई जाती है और यूरोप महाद्वीप की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी भी है। इस नदी के तट पर बुडापेस्ट, बुखारेस्ट, वियना और बेलग्रेड बंदरगाह हैं। ये भी आपको याद रखना है। इस नदी के, डेन्यूब नदी के तट पर बुडापेस्ट, बुखारेस्ट, वियना और बेलग्रेड बंदरगाह हैं। अगला पॉइंट है पेरिस, जो कि फ्रांस की राजधानी भी है दोस्तों, को विश्व का सुंदर नगर तथा फैशन की नगरी भी कहा जाता है। तो अगर प्रश्न बनता है कि विश्व का सुंदर नगर किसे कहते हैं, तो आपका आंसर होगा पेरिस। या फैशन की नगरी किसे कहा जाता है, तो भी आपका आंसर होगा पेरिस। और पेरिस कहाँ की राजधानी है? फ्रांस की राजधानी है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सर्वाधिक बड़ा देश रूस है। ये हम सभी को पता है कि विश्व का सर्वाधिक बड़ा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से रूस है, वो यूरोप महाद्वीप में ही स्थित है। अगला देखते हैं, यूरोप का यूक्रेन जो है, यूरोप का यूक्रेन गणराज्य विश्व का प्रमुख गेहूँ उत्पादक क्षेत्र है। इसीलिए यूक्रेन गणराज्य को विश्व का अन्न भंडार या रोटी की डलिया का कहा जाता है। ठीक है, तो प्रश्न ऐसे बनेगा आपसे कि रोटी की डलिया किसे कहते हैं, तो आप कहेंगे यूक्रेन गणराज्य को, जो कि यूरोप महाद्वीप में स्थित है। अगला देखते हैं पॉइंट, शैंपेन शराब जो होती है विश्व में सबसे अधिक फ्रांस में बनती है। फ्रांस सुरा और सुंदरियों का देश भी कहा जाता है। फ्रांस को क्या कहते हैं? सुरा और सुंदरियों का देश। इसे क्यों कहा जाता है इस तरीके का से? क्योंकि शैंपेन शराब जो है वो विश्व में सबसे अधिक कहाँ बनती है? फ्रांस में बनती है दोस्तों।
अगला पॉइंट है, यूरोप को प्रायद्वीपों का महाद्वीप भी कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रश्न कई बार पूछा गया है एग्जामों में कि प्रायद्वीपों का महाद्वीप किसे कहते हैं, तो आपका आंसर है यूरोप। यूरोप को प्रायद्वीपों का महाद्वीप भी कहा जाता है। आगे देखते हैं, यूरोप का फिनलैंड शहर जो है उसको झीलों का देश कहते हैं। तो झीलों का देश किसे कहा जाता है? फिनलैंड को। इटली को यूरोप का भारत भी कहा जाता है। तो दोस्तों अपना देश भारत है, उसी प्रकार यूरोप का भारत किसे कहते हैं? यूरोप के भारत की संज्ञा किसको दी गई है? इटली को दी गई है दोस्तों। गल्फ स्ट्रीम जलधारा को यूरोप का गर्म कंबल भी कहा जाता है। दोस्तों गल्फ स्ट्रीम जलधारा जो है वो गर्म जलधारा जलधारा है और इसे यूरोप का गर्म कंबल भी कहा जाता है। आगे देखते हैं, अब बात करते हैं उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की। दोस्तों उत्तरी अमेरिका की खोज की थी कोलंबस ने। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है, इतिहास सेक्शन का प्रश्न है। उत्तरी अमेरिका की खोज किसने की थी? कोलंबस ने। अगला पॉइंट है, विश्व की सबसे बड़ी ताजे जल की झील कौन सी है? सुपीरियर झील। वो कहाँ पाई जाती है? उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है। दोस्तों हमने बात की थी सबसे बड़ी झील और सबसे गहरी झील की। सबसे गहरी झील बैकाल झील, सबसे बड़ी झील कौन थी? कैस्पियन सागर, ठीक है। लेकिन यहाँ बात हो रही है सबसे बड़ी ताजे जल की झील, ये आपको ध्यान से पढ़ना है इसको, ताजे जल की झील सुपीरियर झील है, ठीक है, ये उत्तरी अमेरिका में स्थित है। अगला पॉइंट है, नमकीन पानी की झील ग्रेट साल्ट लेक, ये यूएसए में पाई जाती है, ये भी उत्तरी अमेरिका के अंतर्गत ही आती है। अगला पॉइंट है, संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? न्यूयॉर्क बंदरगाह। तो न्यूयॉर्क का जो बंदरगाह है वो संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह है। अगला पॉइंट देखते हैं, अब देखते हैं, बात करते हैं दक्षिणी अमेरिका की। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप जो है उसमें विश्व की सबसे अधिक ऊंची नौकायन झील टिटिकाका है। मतलब जो टिटिकाका झील है वो सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील है, जहां पर नौकाएं भी चलती हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, विश्व का सबसे ऊंचा झरना कौन सा है? एंजल जलप्रपात। तो एंजल जलप्रपात भी दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है। अगला पॉइंट देखते हैं, विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादित करने वाला देश कौन सा है दोस्तों? ब्राजील है, और ये भी दक्षिण अमेरिका का ही हिस्सा है। पंपास, ये क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि पंपास किसे कहते हैं? तो पंपास जो है वो हरे घास के मैदान होते हैं जो चरागाह की तरह यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो पंपास को क्या कहा जाता है? अर्जेंटीना का हृदय भी कहते हैं, और ये भी दक्षिण अमेरिका में ही पाए जाते हैं। प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है कि दक्षिण अमेरिका में हरे घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? तो उन्हें पंपास कहा जाता है।
आगे देखते हैं, अब बात करते हैं Africa महाद्वीप की दोस्तों। जैसा कि हम लोगों को में पढ़ा है कि Africa महाद्वीप दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है, ठीक है। तो विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। तो दोस्तों इस प्रश्न में बहुत से लोगों को डाउट होता है, कहीं कहीं लिखा हुआ है अमेजन नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है और कहीं कहीं लिखा हुआ है नील नदी, ठीक है। तो इसमें आपको समझना होगा कि सबसे लंबी नदी नील नदी ही है, ठीक है। लेकिन जब हम लोग फैलाव की बात करते हैं, जब सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल घेरते हुए जो नदी बहती है, कई धाराओं में होते हुए बहती है, वो है अमेजन नदी। इसलिए कहीं कहीं उसको भी इसको कंसीडर किया जाता है सबसे लंबी नदी के तौर पे, ठीक है। लेकिन जब आपसे पूछेगा कि सबसे लंबी नदी कौन सी है तो आपका आंसर होगा नील नदी, ये Africa में ही बहती है। विश्व का सबसे विशाल मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल, ये भी Africa में पाया जाता है। विश्व में स्वर्ण नगर नाम से क्या विख्यात है? तो विश्व में स्वर्ण नगर नाम से विख्यात है जोहेन्सबर्ग। जोहेन्सबर्ग एक शहर है जिसको स्वर्ण नगर के नाम से जाना जाता है, ये Africa में ही है। गोल्ड कोस्ट के नाम से जाना जाने वाला देश, तो दोस्तों गोल्ड कोस्ट के नाम से किस देश को जाना जाता है? घाना को जाना जाता है और ये Africa में पाया जाता है, ठीक है। अब Africa को क्या कहा जाता है? अंध महाद्वीप। क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है कई बार एग्जाम में, अंध महाद्वीप किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर होगा Africa महाद्वीप को, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं, एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिसमें से कर्क व मकर दोनों रेखाएँ गुजरती हैं। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Africa महाद्वीप इकलौता एक ऐसा महाद्वीप है जिससे कर्क व मकर दोनों रेखाएँ गुजरती हैं। किसी ऐसा कोई महाद्वीप नहीं है जिससे ये दोनों रेखाएँ गुजरती हों, किसी से केवल कर्क रेखा गुजरती है, किसी से केवल मकर रेखा, लेकिन Africa ही एक ऐसा महाद्वीप है जिससे कर्क व मकर दोनों रेखाएँ गुजरती हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, अब बात करते हैं Australia महाद्वीप की दोस्तों। तो Australia महाद्वीप जो है वो the land of golden fleece और लैंड ऑफ कंगारू तथा प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, ये उपनाम है Australia के। तो Australia महाद्वीप के उपनाम कौन-कौन से हैं? The land of golden fleece और लैंड ऑफ कंगारू। देखो लैंड ऑफ कंगारू क्यों कहा जाता है? क्योंकि Australia महाद्वीप में कंगारू जो हैं अधिकतम पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसे लैंड ऑफ कंगारू भी कहते हैं। और इसके अलावा इसको क्या कहते हैं? प्यासी भूमि का देश। दोस्तों Australia महाद्वीप में वर्षा बहुत कम होती है, इसीलिए इसको प्यासी भूमि का देश कहा जाता है, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखने हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
अगला पॉइंट देखते हैं, न्यूजीलैंड भी Australia महाद्वीप का हिस्सा है, इसको दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है, ठीक है। न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन कहते हैं। इसके आगे देखते हैं, कालगुर्ली तथा कूलगार्डी। क्या मैंने कहा अभी? कालगुर्ली तथा कूलगार्डी ये विश्वविख्यात सोने की खदानें हैं जो कि Australia में पाई जाती हैं। ये कई बार पूछा गया है कि कालगुर्ली तथा कूलगार्डी कहाँ पर स्थित हैं, तो इसका आंसर होगा Australia में। ये सोने की खदानें हैं, ये बहुत बड़ी खदानें हैं और बहुत ही विख्यात हैं। आगे देखते हैं, अब बात करते हैं सातवां महाद्वीप जो है अपना Antarkatika. Antarkatika जो है वो दक्षिणी ध्रुव के चारों ओर केंद्रित है, यानी जो इस पृथ्वी का दक्षिणी ध्रुव है उसके चारों ओर स्थित है Antarkatika महाद्वीप। इसके चारों ओर यानी Antarkatika महाद्वीप के चारों ओर प्रशांत, अटलांटिक व हिंद महासागर हैं। ये इन तीनों महासागरों से घिरा हुआ है, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं, Antarkatika महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप भी कहते हैं, क्योंकि इसको श्वेत महाद्वीप क्यों कहा गया है? क्योंकि इसका 98% भाग जो है वो बर्फ से ढका रहता है, ठीक है, वहाँ बर्फ पाई जाती है, इसलिए इसको श्वेत महाद्वीप भी कहा जाता है। सबसे न्यूनतम तापमान जो है इसी महाद्वीप पे पाया जाता है। विश्व का सबसे बड़ा ठंडा मरुस्थल भी कहते हैं इसको, क्योंकि जब 98% पे जो है बर्फ़ ही बर्फ़ है तो आप कहीं भी देखेंगे आपको बर्फ़ ही दिखाई देगी, इसलिए इसको सबसे बड़ा ठंडा मरुस्थल भी कहते हैं। अगला पॉइंट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, 22 मार्च से 23 सितंबर तक अंधकार रहता है वहाँ पर, यानी Antarkatika Antarkatika महाद्वीप पे 22 मार्च से लेकर 23 सितंबर तक केवल अंधेरा रहता है, वहाँ पर कोई रोशनी नहीं मिलेगी आपको। उसके बाद 24 सितंबर से लेकर 21 मार्च तक सूर्य कभी अस्त नहीं होता है, यानी 22 मार्च से लेकर 23 सितंबर तक यानी छः महीने पूरे आपकी रात रहेगी वहाँ पर। और उसके बाद 24 सितंबर से लेकर 21 मार्च तक यानी ये अगले छः महीने कभी भी सूरज अस्त नहीं, अस्त नहीं होगा, यानी कभी भी रात नहीं होगी वहाँ पर, यह आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों अपने जो क्वेश्चन जो मटेरियल है हमने पढ़ा आज की डेट में इस वीडियो में, उसको रिवाइज करते हैं कुछ क्वेश्चन आंसर की मदद से। चलिए चलते हैं प्रश्नों की तरफ। तो प्रश्न पूछ रहा है सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो दोस्तों सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया महाद्वीप, ये क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, ठीक है। दूसरे नंबर पर कौन सा है? Australia, सॉरी Africa महाद्वीप। सबसे बड़ा कौन सा है? एशिया महाद्वीप, उसके बाद दूसरे नंबर पर Africa है, ठीक है।
और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? Australia महाद्वीप। अगला प्रश्न देखते हैं, पामीर का पठार किस महाद्वीप पर है? तो पामीर का पठार किस महाद्वीप पर है? एशिया महाद्वीप पर है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, एशिया महाद्वीप। अगला प्रश्न है, संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ है? तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? संसार का सबसे बड़ा बंदर है, बंदरगाह है न्यूयॉर्क में। तो न्यूयॉर्क बंदरगाह संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह है, ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, Europe महाद्वीप की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? तो Europe महाद्वीप की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? डेन्यूब नदी। आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। नील नदी सबसे, विश्व की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। और अमेजन नदी जो है वो फैलाव के मामले में सबसे बड़ी नदी मानी जाती है। अगला प्रश्न है, Europe का भारत किसे कहते हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? Europe का भारत कहते हैं इटली को। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, इटली। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रायद्वीपों का महाद्वीप किसे कहते हैं? तो दोस्तों प्रायद्वीपों के महाद्वीप कहा जाता है Europe को। Europe महाद्वीप जो है उसको प्रायद्वीपों का महाद्वीप कहते हैं। यहाँ पर प्रायद्वीपों की संख्या बहुत ज़्यादा है। अगला प्रश्न देखते हैं, अर्जेंटीना का हृदय किसे कहते हैं? तो अर्जेंटीना का हृदय किसे कहा जाता है? पंपास को। पंपास क्या है? चरागाह है। दक्षिण अमेरिका में जो घास के मैदान होते हैं उनको पंपास कहते हैं हम लोग, ठीक है। उन, उनका नाम क्या होता है? पंपास। जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप पर घास के मैदान होते हैं उनका नाम है पंपास, और इसी को अर्जेंटीना का हृदय कहा जाता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न है, अंध महाद्वीप किसे कहते हैं? तो अंध महाद्वीप कहते हैं Africa को। Africa महाद्वीप दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है, इसको अंध महाद्वीप भी कहा जाता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न देखते हैं, the land of golden fleece किसे कहा जाता है? तो लैंड ऑफ गोल्डन फ्लीस किसे कहते हैं? Australia को। इसके और भी कौन से नाम है? Australia के तीन उपनाम हैं, the land of golden fleece, the land of kangaroo और प्यासी भूमि, ठीक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, Australia. अगला देखते हैं, श्वेत महाद्वीप किसे कहते हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा Antarkatika महाद्वीप को। ऑप्शन नंबर तीन, Antarkatika महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर 98 परसेंट हिस्से पर जो है बर्फ़ जमी रहती है, ठीक है? इसलिए इसको श्वेत महाद्वीप भी कहा जाता है। इसी के साथ दोस्तों, हमारा ये महाद्वीप का सेक्शन ख़त्म होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो, हमारे द्वारा प्रोवाइड की गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, आपके लिए यूज़फुल हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you friends, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।